प्यारे दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं एक्सरसाइज 1.1 के क्वेश्चंस को, और जो इसका बेसिक है ना वो मैंने पहले ही सिखा दिया है। तो अगर आप लोगों ने लेक्चर नंबर वन और लेक्चर नंबर टू इन दोनों वीडियोस को नहीं देखा है तो आप सबसे पहले इन दोनों वीडियोस को देख लीजिएगा, फिर उसके बाद यहाँ पर आइएगा लेक्चर नंबर थ्री को देखने के लिए, ठीक है ना। तो देखो दोस्तों, आप लोग को बताना चाहूंगी कि ये जो हमारा एक्सरसाइज वन है इसमें टोटल फाइव क्वेश्चन दिए गए हैं, जिनमें से दो क्वेश्चन हम यहाँ पर आज के इस लेक्चर में सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए फिर इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा दोस्तों, ये रहा आपका question number one exercise 1.1 का। इसमें क्या लिखा है कि state which of the following are statements, justify in case of statement, state its truth value. यानी यहाँ पर ना कुछ सेंटेंसेस दिए गए हैं, तो आपको आइडेंटिफाई करना है कि इनमें से कौन से स्टेटमेंट है, ठीक है। मतलब आपको बताना है कि कौन सा सेंटेंस यहाँ पर स्टेटमेंट है, और अगर वो स्टेटमेंट नहीं है ना तो आपको ये भी बताना है कि क्यों नहीं है, ठीक है। फिर सुनिए ध्यान से, यहाँ पे क्या लिखा है कि इन केस ऑफ स्टेटमेंट, यानी मान लीजिए कि कोई सेंटेंस स्टेटमेंट है तो फिर आपको उसका ट्रुथ वैल्यू भी बताना है। तो जानते हैं ना स्टेटमेंट की पहचान क्या होती है। तो देखो, अगर आपका सेंटेंस डिक्लेरेटिव सेंटेंस है तो फिर हम उसको क्या कहेंगे दोस्तों, स्टेटमेंट कहेंगे, ठीक है। और हमें पता है कि स्टेटमेंट की ट्रुथ वैल्यूज क्या क्या होती है, एक तो टी, मतलब एक तो ट्रू, दूसरा क्या होता है फॉल्स। तो अगर कोई स्टेटमेंट सही होगा यानी कि एकदम ट्रू होगा तो फिर हम क्या कहेंगे कि उसका ट्रुथ वैल्यू क्या है दोस्तों, टी, ठीक है। और अगर कोई स्टेटमेंट फॉल्स होगा तो फिर उसका ट्रुथ वैल्यू हम क्या बोलेंगे, एफ बोलेंगे, यानी कि फॉल्स, ठीक है। यहाँ तक बातें समझ में आ गई। चलिए फिर हम देखते हैं हमारा फर्स्ट सब क्वेश्चन। तो यहाँ पर क्या लिखा है, five plus four which is equal to thirteen. तो ध्यान से देखो और बताओ क्या ये स्टेटमेंट हो सकता है। तो देख लो, इसमें किसी से क्वेश्चन पूछा जा रहा है क्या, नहीं। क्या ये इंपरेटिव सेंटेंस आपको दिखाई दे रहा है, नहीं। ये है बच्चों डिक्लेरेटिव सेंटेंस, और डिक्लेरेटिव सेंटेंस को हम लोग क्या कहते हैं, स्टेटमेंट कहते हैं, है ना। देखो अगर यहाँ पर फाइव की जगह पे एक्स होता, मान लीजिए अगर एक्स होता तब ये ओपन सेंटेंस हो जाता, है ना। लेकिन यहाँ पर क्या है, five plus four which is equal to thirteen, ठीक है। सीधा सा और सिंपल सा ये डिक्लेरेटिव सेंटेंस है, यानी कि ये कहलाएगा हमारा स्टेटमेंट, ओके। तो ये हमारा स्टेटमेंट है, बराबर। चलो स्टेटमेंट की पहचान हमने कर ली। अब आपको क्या बताना है, अगर ये स्टेटमेंट है तो उसका ट्रुथ वैल्यू भी बता दीजिए। तो बताइए दोस्तों ये सही होगा कि गलत होगा, अच्छे से देखो और इसको समझो, बताओ ये सही होगा कि गलत होगा। तो यहाँ पर क्या लिखा है इन्होंने कि five plus four which is equal to thirteen, ऐसा कभी होता है क्या? पांच और चार हम करेंगे तो कितना आएगा, बोलो जल्दी से, नाइन आएगा। पांच चार नौ होता है, तो नौ कभी तेरह के इक्वल होता है क्या, नहीं होता है। मतलब इसका जो ट्रुथ वैल्यू है ना, जैसे ये जो स्टेटमेंट यहाँ पर दिया गया है ये गलत है, गलत बोला है इन लोगों ने। पांच और चार तो नौ होता है और नौ कभी भी तेरह के इक्वल हो ही नहीं सकता, यानी कि इसका जो ट्रुथ वैल्यू है ना दोस्तों वो क्या हो जाएगा, एफ हो जाएगा, क्योंकि ये स्टेटमेंट क्या है, फॉल्स है, ठीक है। तो आप देखो दोस्तों आंसर आप कैसे लिखेंगे, तो ये हमारा स्टेटमेंट है, हमने पहचान कर ली ना, तो हम क्या लिखेंगे दोस्तों, यहाँ पे लिखेंगे कि इट इज अ स्टेटमेंट, ऐसे करके प्रॉपरली लिखना है एग्जाम में भी, राइट। चलो ये है हमारा स्टेटमेंट, और ये स्टेटमेंट सही है कि गलत है, हाँ भाई गलत है। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे दोस्तों, विच इज फॉल्स.
Which is false ठीक है? ये गलत है। तो देयरफॉर इसका ट्रुथ वैल्यू क्या हो जाएगा? एफ़ हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं कि hence its truth value is its truth value is बोलिए, इसका ट्रुथ वैल्यू क्या हो जाएगा? एफ़ हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया है दोस्तों एफ़ और ये हो गया मेरा फाइनली आंसर ओके तो पहला क्वेश्चन आपको समझ में आया इजी है ना? चलो, अब हम चलते हैं हमारे सेकेंड सब क्वेश्चन की तरफ़। तो इसमें क्या लिखा हुआ है? थोड़ा सा मैं इसको बड़ा कर देती हूँ। लो भैया, हमने इसको बड़ा कर दिया। यहाँ पे लिखा है कि x minus three which is equal to fourteen तो बताइए, क्या ये हमारा स्टेटमेंट होगा? ध्यान से देखो, अभी मैंने आपको ऊपर हिंट भी दिया था। देखो, इसमें क्या आ गया है? इसमें आ गया है x। तो देखो, इधर लिखा है कि x minus three which is equal to fourteen तो ध्यान से देखो दोस्तों, अगर हम क्या करते हैं, यहाँ पर इसका वैल्यू अगर मैं x का वैल्यू 17 रखूँ, क्योंकि 17 माइनस थ्री क्या होता है 14 होता है। तो अगर मैं x का वैल्यू ध्यान से देखो, अगर मैंने x का वैल्यू 14 लिया, तब तो ये स्टेटमेंट मतलब यहाँ पर ये जो सेंटेंस दिया गया ये सही हो जाएगा, है ना? ये जो इक्वेशन यहाँ पर दिया गया है, ये x जब फोर्टीन होगा ना, तब जाके ये सही है। बाकी x का वैल्यू मैंने कुछ और ले लिया। जैसे मान लीजिए x का वैल्यू मैं ले लेती हूँ, क्या ले लूँ? चलो x का वैल्यू मैंने नाइन ले लिया तो फिर ये क्या सही साबित हो पाएगा? नहीं। यानी 14 के लिए ही ये सही है, बाकी और कोई भी हम इसका वैल्यू ले लेना तो उसके लिए क्या साबित होगा? गलत हो जाएगा, ठीक है? तो यहाँ से हमें क्या समझ में आता है? बोलिए जल्दी से कि ये है हमारा ओपन सेंटेंस। देखो, मैंने आपको ओपन सेंटेंस के बारे में बताया था, जिसमें आप ना प्रॉपरली डिसाइड नहीं कर सकते कि ये सही है कि गलत है, क्योंकि देखो, एक वैल्यू के लिए तो ये सही है, बाकी दूसरी दूसरी वैल्यूज के लिए गलत साबित हो रहा है है ना? तो इसीलिए ये कैसा स्टेटमेंट मतलब कैसा सेंटेंस हो जाएगा तो ये हमारा ओपन सेंटेंस होगा। और ओपन सेंटेंस कभी भी स्टेटमेंट नहीं हो सकता, हम सभी को मालूम है है ना? तो क्या लिखेंगे? देखिए, अब इसका आंसर हम क्या लिखेंगे? ऐसे लिखेंगे कि it is not a statement पहले ऐसे लिखो कि it is an open sentence right ऐसे लिखना कि it is an it is an open sentence open sentence अब अगर ये ओपन सेंटेंस है तो बताइए क्या ये स्टेटमेंट होगा? नहीं होगा। तो यहाँ पे हम लिख देंगे दोस्तों कि hence it is not a statement it is not a statement right और अगर ये स्टेटमेंट नहीं है तो फिर इसका ट्रुथ वैल्यू भी हमें निकालने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो बस ये लीजिए, ये हो गया बच्चों हमारा फाइनली आंसर ठीक है? तो first and second sub question हमने कंप्लीट कर लिया। तो जैसे हमने इन दोनों को किया, वैसे ही बाकी सारे क्वेश्चंस को हमें सॉल्व करना है। जैसे कि थर्ड सब क्वेश्चन देखो, इसमें क्या लिखा है कि क्लोज द डोर जैसे मान लीजिए आपके मतलब आपका छोटा भाई घर में है ठीक है तो आप उसको कह रहे हो कि दरवाज़ा बंद करो तो आपने उसको ऑर्डर दिया ना। ऑर्डर देते हैं तो कौन से टाइप का सेंटेंस होता है? इंपरेटिव सेंटेंस और इंपरेटिव सेंटेंस कभी भी स्टेटमेंट नहीं हो सकता। तो आप क्या लिखेंगे इसका आंसर? चलिए बताइए। वही जो हमने पीछे लिखा था, वैसे ही आपको आंसर इसका लिखना है। देखो, हम यहाँ पर लिखेंगे कि it is an imperative sentence sentence के बारे में मैंने आपको बताया था बेसिक वाले वीडियो में, ठीक है? It is an imperative sentence ये कैसा सेंटेंस है भाई? इंपरेटिव सेंटेंस है, बराबर? इंपरेटिव सेंटेंस राइट। और इंपरेटिव सेंटेंस कभी स्टेटमेंट होता है क्या? नहीं होता है। तो आप क्या लिखेंगे? Hence it is not a statement, right, hence it is not a statement. तो ये हो गया दोस्तों आपका फाइनली आंसर। अच्छे से समझते हुए चलो इन सभी को, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वन की हम बात करेंगे। तो यहाँ पर क्या लिखा है दोस्तों, zero is a complex number. Okay, तो बताइए क्या ये स्टेटमेंट हो सकता है? देखो सही है या गलत है हम बाद में देखेंगे, पहले आप ये बताइए कि क्या ये स्टेटमेंट हो सकता है। तो देखो यहाँ पर ये जो सेंटेंस दिया गया ना, ये एक डिक्लेरेटिव यानी कि असर्टिव सेंटेंस है, और असर्टिव सेंटेंस हमेशा क्या होता है दोस्तों, वो स्टेटमेंट होता ही है। यानी कि यहाँ पर दिया गया जो सेंटेंस है ये स्टेटमेंट हो जाएगा, ठीक है भाई, मान लिया हमने। अब हमें क्या निकालना होगा, इसका ट्रुथ वैल्यू निकालना होगा। तो बताइए ये सही होगा कि गलत होगा। तो याद है मैंने फर्स्ट लेक्चर में ही आप लोगों को पढ़ाया था कि एवरी रियल नंबर, हर एक रियल नंबर क्या होता है बच्चों, कॉम्प्लेक्स नंबर होता है। तो जीरो क्या है बोलना जरा, जीरो भी तो रियल नंबर ही है। जितने भी हम नंबर्स पढ़ते, देखो हम नंबर जब पढ़ते हैं ना तो उसमें दो नंबर्स मतलब दो टाइप, दो कैटेगरी आ जाती है। एक तो हो जाता है दोस्तों, यहाँ पर देखो मैं आपको बताती हूँ, एक तो रियल नंबर्स, ठीक है। तो आपने, अ, जितने भी नंबर्स पढ़े हैं, ठीक है, टेंथ तक, वो सारे के सारे रियल नंबर्स में ही आते हैं। जैसे नेचुरल नंबर हो गया, होल नंबर, इंटीजर, इसके अलावा हम लोग रैशनल नंबर, इरेशनल नंबर की बात करें, सारे के सारे नंबर्स किसमें आ जाते हैं, रियल नंबर्स में आ जाते हैं, ठीक है। और दूसरा यहाँ पे नंबर होता है बच्चे इमेजिनरी नंबर, ठीक है, जिसमें किसका यूज किया जाता है, तो आयोटा यानी आई का यूज करके उसको लिखा जाता है, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो ये हमारा इमेजिनरी नंबर हो जाएगा। आप कॉम्प्लेक्स नंबर किसको कहा जाता है, तो रियल प्लस इमेजिनरी, यानी एक पार्ट उसका कैसा होता है, देखो वो इस फॉर्म में होता है। हमेशा ध्यान रखिएगा कि जो हमारा कॉम्प्लेक्स नंबर है ना दोस्तों, वो इस फॉर्म में होता है, ए प्लस बी आई के फॉर्म में होता है, ठीक है। ये जो ए है ना, यहाँ पर ये रियल पार्ट हो जाएगा और ये इसका इमेजिनरी पार्ट होगा, बराबर। और ये दोनों को हम एक साथ क्या कहेंगे बच्चे, कॉम्प्लेक्स नंबर कहेंगे। तो इसमें कहा गया है कि जो जीरो है ना, zero is a complex number, तो कॉम्प्लेक्स नंबर का ये फॉर्म होता है। तो चलो हम लिख के जरा ट्राई करते हैं। जैसे जीरो, ये मेरा रियल नंबर हो जाएगा प्लस, अब आप बोलेंगे इमेजिनरी तो यहाँ पे है नहीं, नहीं है ना, कोई बात नहीं, हम अपने मन से ले सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे जीरो और आई ऐसे करके ले लिया, तो बताओ ये कॉम्प्लेक्स नंबर के जैसा आपको दिखाई दे रहा है कि नहीं, इस फॉर्म में है कि नहीं, है ना, समझ रहे हो कि नहीं आप मेरी बातों को, ठीक है। तो इसीलिए हम क्या कहेंगे कि जीरो क्या है, हमारा कॉम्प्लेक्स नंबर है, समझ में आ रहा है, zero is a complex number, क्योंकि हम इसको कॉम्प्लेक्स नंबर के फॉर्म में लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए ये वाला जो स्टेटमेंट है ना दोस्तों, ये क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा, बराबर। तो चलो अब इसका आंसर कैसे लिखेंगे हम, देखिए हम यहाँ पे लिखेंगे कि इट इज अ स्टेटमेंट, ठीक है। जैसे हमने फर्स्ट वाले का आंसर लिखा था, ऐसे लिखते हैं कि it is a statement, it is a statement. और बताओ ये सही है कि गलत है, तो दिस इज ट्रू, है ना। तो यहाँ पे हम लिखेंगे दोस्तों which is true, which is true. तो इसकी ट्रुथ वैल्यू क्या हो जाएगी, इसकी ट्रुथ वैल्यू हो जाएगी T, hence its truth value is, its truth value.
value is, बोलिए क्या होगा, टी हो जाएगा, सिंपल है ना। तो यहाँ पर हमारा ये फोर्थ सब क्वेश्चन भी होता है समाप्त। चलो आगे बढ़ते हैं और बात करेंगे दोस्तों हम लोग यहाँ पे फिफ्थ क्वेश्चन की। तो इसमें क्या लिखा है कि प्लीज गेट मी ब्रेकफास्ट। तो देखो यहाँ पर रिक्वेस्ट की जा रही है कि मुझे ब्रेकफास्ट है ना दे दो। तो क्या होगा बताइए, ये हमारा इंपरेटिव सेंटेंस हो जाएगा, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया था कि अगर हम किसी सेंटेंस में किसी को ऑर्डर दे रहे हैं या फिर किसी से रिक्वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है, किसी को एडवाइस वगैरह दे रहे हैं, तो वो सारे क्या होते हैं, हमारे इंपरेटिव सेंटेंस होते हैं। और इंपरेटिव सेंटेंस कभी भी स्टेटमेंट नहीं हो सकता। तो आप यहाँ पे क्या लिखेंगे कि it is an imperative sentence, right, ऐसे लिखिएगा। देखो मैं आपको आंसर लिख के बता रही हूँ, ऐसे ही आपको लिखना है एग्जाम में भी। It is an imperative sentence, यहाँ पे लिखना इंपरेटिव, इंपरेटिव सेंटेंस, ठीक है। अब बताओ इंपरेटिव सेंटेंस कभी भी हमारा स्टेटमेंट होता है क्या, नहीं होता है। तो क्या लिखेंगे, hence it is not a statement, it is not a statement, ठीक। चलो भाई ये भी हमने कंप्लीट कर लिया। अब हम चलते हैं आगे और देखते हैं हमारा अगला सवाल यानी कि सिक्स्थ सब क्वेश्चन। तो देखो भाई इसमें क्या दिया है कि कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स आर सिमिलर। तो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स के बारे में आपको बताना है। देखो एक तो हमारे, आपको बता देती हूँ, एक तो हमारे क्या होते हैं दोस्तों, कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स होते हैं, ध्यान से समझ लो इसको, वैसे तो टेंथ में आपने पढ़ा ही होगा। और दूसरे हो गए सिमिलर ट्रायंगल्स, ठीक है। ओके, तो देखो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स का मतलब क्या होता है, जब जैसे मान लीजिए आपके पास दो ट्रायंगल्स हैं और दोनों का शेप और साइज, सुनो ध्यान से, मैंने क्या कहा, शेप एंड साइज दोनों अगर सेम टू सेम है तो फिर हम उन दोनों ट्रायंगल्स को क्या कहेंगे, तो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स कहेंगे, ठीक है। और सिमिलर ट्रायंगल्स में क्या होता है कि शेप तो सेम रहेगा, क्या बोला दोस्तों मैंने, उसका जो शेप है वो तो सेम रहेगा, बाकी जो साइज है ना वो डिफरेंट रहेगा तो भी इसमें चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो ऐसे ट्रायंगल्स को हम क्या कहते हैं, सिमिलर ट्रायंगल्स कहते हैं। देखो इसमें क्या होता है कि शेप एंड साइज सेम रहता है, इसमें शेप सेम है, मतलब शेप जो है वो सेम सेम रहेगा, बाकी जो साइज है ना वो छोटा बड़ा हो सकता है, जैसे एक बड़ा हो सकता है एक छोटा हो सकता है, चलेगा, ठीक है। अगर बराबर रहे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ओके। तो अब यहाँ पर क्या बोला था कि जो हमारे कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स है ना, कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स आर सिमिलर, क्या कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल सिमिलर हो सकते हैं? तो अरे हो सकते हैं ना, क्योंकि मान लीजिए आपके पास दो ट्रायंगल्स है इस प्रकार से और दोनों के दोनों कॉन्ग्रुएंट है, तो अगर वो कॉन्ग्रुएंट है ना तो वो ऑटोमेटिकली सिमिलर हो जाएँगे, याद रखिएगा, ठीक है। देखो सिमिलर ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स नहीं हो सकते, क्योंकि कोई जरूरी नहीं है कि दोनों का साइज, मतलब दोनों का जो साइज है वो सेम रहे, ठीक है। लेकिन कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स जो है ना वो सिमिलर ट्रायंगल्स हो सकते हैं, ध्यान रखिएगा। यानी कि ये जो हमारा यहाँ पे सेंटेंस दिया गया है, पहली बात तो ये स्टेटमेंट है, है ना, क्योंकि ये डिक्लेरेटिव सेंटेंस है, बराबर। और दूसरी बात ये है कि इसका ट्रुथ वैल्यू क्या हो जाएगा दोस्तों, टी हो जाएगा, because this statement is true, ठीक है। चलो इसका आंसर हम कैसे लिखेंगे, वही आंसर लिखने का तरीका तो आपको मालूम ही है। यहाँ पे हम लिख देंगे दोस्तों आंसर, और चलो लिखना स्टार्ट करते हैं। हम कहेंगे कि it is a statement, it is a statement which is true, it is a statement which is true, which is true, hence its truth value is, its truth value क्या हो जाएगा, इसका ट्रुथ वैल्यू टी हो जाएगा, सिंपल। तो यहाँ पर हम लिख देंगे दोस्तों टी। लीजिए यहाँ पर हमने हमारा छठवां सब क्वेश्चन भी कंप्लीट कर लिया। अब हम चलते हैं आगे और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। कहाँ गया हमारा अगला सवाल, ये रहा। देखो भाई अब यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, अच्छे से इसको समझने की कोशिश हम करेंगे। X square which is equal to x. अब ध्यान से देखिएगा, है ना, बताइए क्या ये हमारा स्टेटमेंट हो सकता है, तो पहचान करो। देखो ये जो एक्स स्क्वायर है क्या वो हमेशा x के इक्वल रहेगा या फिर कुछ मतलब कुछ ही केसेस में रहेगा। तो देखो जैसे मान लीजिए x का वैल्यू मैंने क्या ले लिया दोस्तों, वन ले लिया, ठीक है, ध्यान से समझना। अगर मैंने x का वैल्यू वन ले लिया तो अगर मैं मान लीजिए ये x का स्क्वायर करती हूँ तो क्या ये x के इक्वल आएगा, देख लेते हैं। X का वैल्यू मैंने क्या लिया है वन, तो वन का स्क्वायर मैंने किया तो क्या आता है, वन आता है, और x का वैल्यू भी क्या है, वन है, यानी वन के लिए ये कंडीशन सेटिस्फाई हो जाएगी, ठीक है। लेकिन अगर आप सोचिए मैंने x का वैल्यू क्या ले लिया दोस्तों, टू ले लिया, तो देखते हैं कि क्या ये मतलब ये जो कंडीशन दी गई है क्या ये सेटिस्फाई होगी टू के लिए, एक बार जरा चेक कर लेते हैं। तो हम यहाँ पे x का स्क्वायर करेंगे यानी टू का स्क्वायर करेंगे तो बताइए कितना आएगा, फोर। यहाँ पर क्या लिखा था कि x square which is equal to x, यानी ये जो x है ना अगर मैं इसका स्क्वायर करूँ तो x ही आएगा। तो ऐसा यहाँ पे आप देख रहे हैं क्या, मैंने तो यहाँ पे x का वैल्यू टू लिया और इसका स्क्वायर किया तो क्या मिला, ये तो अलग मिल गया है ना, हमें तो फोर मिला, एक्चुअल में इसके अकॉर्डिंग मिलना कितना चाहिए था, टू मिलना चाहिए था। यानी ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा दोस्तों, स्टेटमेंट नहीं मतलब समझो इसको अच्छे से, यानी यहाँ पे मैं आपको क्या बताना चाहती हूँ कि ये जो कंडीशन दी गई है ना वो जब x वन रहेगा, जब x का वैल्यू वन रहेगा तब तो ये बात सही हो जाएगी। बाकी जैसे ही मैं x का वैल्यू टू ले लूँ या फिर मैं x का वैल्यू थ्री ले लूँ, फोर ले लूँ या फिर इसके आगे का कुछ और वैल्यू अगर मैं ले लेती हूँ तो फिर ये स्टेटमेंट, स्टेटमेंट इसको मैं नहीं कहूँगी, सेंटेंस कहूँगी, तो फिर ये क्या हो जाएगा दोस्तों, गलत हो जाएगा, ठीक है। तो जब भी ऐसा केस हमें देखने के लिए मिलता है तो हम इसको क्या कहते हैं, ओपन सेंटेंस कहते हैं, है ना। और ओपन सेंटेंस कभी भी स्टेटमेंट नहीं हो सकता। तो आप यहाँ पे इसका आंसर कैसे लिखेंगे, चलिए आपको बताती हूँ। ये हमारा स्टेटमेंट नहीं है, ध्यान रखना, बिकॉज ये है ओपन सेंटेंस, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे दोस्तों it is an open sentence, it is an open sentence, open sentence, hence it is not a statement, right. ऐसे लिख दीजिएगा, hence it is, it is not a statement. चलो समझ में आ गया आप सभी लोगों को। अब हम चलते हैं थोड़ा सा आगे और देखते हैं हमारा अगला सब क्वेश्चन।
इसमें है नेक्स्ट मतलब आठवां सब क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है कि a quadratic equation can not have more than two roots. यानी पहले तो आप ये पहचान करो कि क्या ये स्टेटमेंट है, तो जी हाँ ये ये स्टेटमेंट है। वाई? बिकॉज ये है हमारा डिक्लेरेटिव सेंटेंस, ठीक है। ध्यान से देखो, a quadratic equation can not have more than two roots, मतलब ये हमारा स्टेटमेंट है। तो लो भाई पहली कंडीशन तो यहाँ पे हो गया कि ये स्टेटमेंट है। अब आपको बताना है इसका ट्रुथ वैल्यू, तो पढ़ो इसको ध्यान से और आ, मतलब ये समझने की कोशिश करो कि क्या ये सही बोल रहा है या फिर गलत बोल रहा है। तो इसमें कहा जा रहा है कि जो हमारा क्वाड्रेटिक इक्वेशन है ना दोस्तों, can not have more than two roots, यानी क्वाड्रेटिक इक्वेशन के दो से ज्यादा रूट्स नहीं हो सकते। क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या होता है जानते हैं ना आप सभी लोग, ये होता है a x square plus b x plus c which is equal to zero, ये होता है उसका जनरल फॉर्म। जानते हैं आप सभी लोग, आपने क्लास आ, कौन से क्लास में पढ़ा था, टेंथ में पढ़ा ही होगा, है ना। थोड़ा सा मैं इसको किनारे कर देती हूँ और क्वाड्रेटिक इक्वेशन का जो जनरल फॉर्म है यहाँ पे मैं लिख देती हूँ, ठीक है। X a x square plus b x plus c which is equal to zero. तो आपको पता होगा कि जब भी हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करते हैं ना तो हमें दो रूट्स मिलते हैं, यानी इसके दो रूट्स होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर वही तो बोला गया था कि दो रूट से ज्यादा नहीं हो सकते, तो सही बात है, तीन थोड़े ना होते, दो ही होते हैं। यानी ये स्टेटमेंट क्या है दोस्तों, बिल्कुल सही है, यानी इसका ट्रुथ वैल्यू क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा, ठीक है। तो अब आंसर आप कैसे लिखेंगे, देखिए आपको बताती हूँ। यहाँ पे हम लिखेंगे दोस्तों आंसर में कि it is a statement. First of all आप लोग लिखिएगा कि ये स्टेटमेंट है, ठीक है ना। क्या लिखेंगे दोस्तों, it is a statement which is true, statement which is true. तो बताइए इसका ट्रुथ वैल्यू क्या हो जाएगा, तो टी हो जाएगा। Hence its truth value, its truth value is T, ठीक। तो ये हो गया दोस्तों हमारा फाइनली आंसर, आप लोग देख सकते हो हमने यहाँ पे एट्थ सब क्वेश्चन भी कंप्लीट कर लिया। अब हम चलते हैं आगे और बात करेंगे नाइन्थ सब क्वेश्चन की। इसमें लिखा है कि डू यू लाइक मैथमेटिक्स, तो आपसे पूछा जा रहा है कि आप मैथमेटिक्स, मतलब आपको मैथमेटिक्स अच्छा लगता है क्या, पसंद है आपको मैथमेटिक्स। तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, क्वेश्चन पूछ रहे हैं ना। देखो ध्यान से, लास्ट में क्या आ गया, क्वेश्चन मार्क आ गया, यानी कि ये तो इंटरोगेटिव सेंटेंस है और इंटरोगेटिव सेंटेंस कभी भी स्टेटमेंट होता है क्या, नहीं होता है, यानी कि ये हमारा स्टेटमेंट नहीं होगा, राइट। तो आप क्या लिखेंगे, आप लिखेंगे कि it is an interrogative sentence. यहाँ पे देखो हम लिख रहे हैं it is an interrogative, interrogative sentence, ठीक है। ये एक इंटरोगेटिव सेंटेंस है। तो बताइए इंटरोगेटिव सेंटेंस स्टेटमेंट होगा, नहीं होगा, तो हम लिखेंगे hence it is not a statement, hence it is not a statement.
Right right? तो ये हो गया दोस्तों हमारा फाइनली आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे, यानी कि टेंथ वन की। इसमें लिखा हुआ है कि the sun sets in the west. तो देखो ध्यान से बताओ क्या ये स्टेटमेंट होगा। तो देख लो ध्यान से, आपको समझ में आ जाएगा कि ये हमारा असर्टिव सेंटेंस है और असर्टिव सेंटेंस हमेशा स्टेटमेंट होता ही है, मतलब ये स्टेटमेंट है, ठीक है। अब बताइए ये सही होगा कि गलत होगा, यानी इसकी ट्रुथ वैल्यू टी होगी या फिर एफ। तो ध्यान से देखो, जो सन है क्या वो सेट होता है वेस्ट में? हमें पता है ईस्ट से सूरज जी राइज होते हैं, यानी कि उगते हैं और पश्चिम में जाकर के डूब जाते हैं। तो सही बात बोली है ना इन्होंने, है ना, वेस्ट में ही तो वो सनसेट होता है। तो इसका जो ट्रुथ वैल्यू है ना दोस्तों वो टी हो जाएगा, because this statement is true, ठीक है। तो क्या हम कहेंगे कि इट इज अ स्टेटमेंट, ऐसे आपको लिखना है, बस इतना ही लिखना है, it is a statement, right, which is true, ऐसे भी आपको लिखना है, यहाँ पे लिखिएगा कि which is true, which is true, hence it's <coughs> ऐसे लिखेंगे, hence its truth value is, its truth value is T, मतलब इसका ट्रुथ वैल्यू क्या हो जाएगा दोस्तों, टी हो जाएगा। ओके, क्लियर हुआ आप सभी लोगों को। चलो फिर हम चलते हैं आगे और देखते हैं अगला सवाल। इसमें टोटल आई थिंक 15 क्वेश्चंस दिए गए हैं, ठीक है। चलो इसमें लिखा है कि all real numbers are whole numbers. तो पहले तो आप पहचानो कि क्या ये स्टेटमेंट है, तो जी हाँ ये स्टेटमेंट है। Why? Because this is an assertive sentence, ये हमारा असर्टिव सेंटेंस है, इसीलिए ये स्टेटमेंट हो जाएगा, ठीक है। चलो स्टेटमेंट तो हमने मान लिया, अब बताओ ये सही बात बोल रहा है कि गलत बात बोल रहा है। इसमें कहा गया है कि all real numbers are whole number, सारे के सारे रियल नंबर्स होल नंबर्स होते हैं क्या? होल नंबर के बारे में जानते हैं आप सभी लोग? आज आपको बॉक्स बना करके ना सारी बातें बता देती हूँ। देखो दोस्तों, ये इसमें आप, आपको मैं बता रही हूँ होल नंबर के बारे में। तो होल नंबर क्या होता है, इट स्टार्ट्स फ्रॉम जीरो और फिर ये आगे आगे बढ़ता जाएगा, कहाँ तक, इन्फिनिटी तक। मतलब जितने भी आगे के नंबर्स आएँगे सारे के सारे हमारे होल नंबर्स हो जाएँगे, ठीक है। और रियल नंबर क्या होता है, तो रियल नंबर में सब कुछ आता है। देखो रियल नंबर में हमारा नेचुरल नंबर भी आएगा बच्चे, इंटीजर भी आएगा, ठीक है, और होल नंबर भी आएगा। देखो आपको ना पूरा ये डायग्राम बना करके बता देती हूँ। जैसे मान लो ये हमारा नेचुरल नंबर है, ठीक है, तो नेचुरल नंबर के आ, मतलब जैसे ये हमारा होल नंबर है, बराबर। फिर उसके बाद यहाँ पर आ गया दोस्तों इंटीजर। आप सभी लोग जानते हैं नेचुरल नंबर क्या होता है, it starts from one and goes on, कहाँ तक जाता है वो, इन्फिनिटी, इन्फिनिटी तक जाता है, ठीक है। होल नंबर स्टार्ट होता है जीरो से, फिर वो इन्फिनिटी तक जाता है। और इंटीजर में हमारे पॉजिटिव नंबर्स भी आते हैं, नेगेटिव नंबर्स भी आते हैं, एज वेल एज जीरो भी आता है, ठीक है। फिर इसके ऊपर भी नंबर्स होते हैं हमारे रैशनल नंबर, इरैशनल नंबर। तो ये सारे के सारे जो नंबर्स हैं ना वो सब हमारे इंक्लूड होते हैं किसमें, रियल नंबर्स में। किसमें, रियल नंबर में, ठीक है। मतलब जितने भी नंबर्स आप लोगों ने पढ़े हैं ना सारे के सारे रियल नंबर्स है। तो इसमें कहा गया है कि सभी रियल नंबर्स होल नंबर्स हो सकते हैं क्या?
अगर ये ऐसा कहता कि होल नंबर्स जो है वो रियल नंबर्स होते हैं तब तो ये बात सही हो जाती, लेकिन इन्होंने कहा है कि सारे रियल नंबर्स। मुझे एक बात बताओ, देखो क्या इंटीजर कभी भी कहा गया, ये मैं बता रही थी ना, हाँ, क्या कभी इंटीजर जो है होल नंबर हो सकता है? देखो अगर जीरो के आगे के इंटीजर्स है तब तो हम उनको होल नंबर्स कहेंगे, लेकिन मान लीजिए नेगेटिव में कुछ आ गया माइनस टू माइनस वन, क्या हम इनको होल नंबर्स कहेंगे? नहीं कहेंगे। या फिर मान लीजिए कोई ये रैशनल नंबर आ गया जैसे वन बाई टू, ये सब कुछ आ गया, तो क्या हम इसको कहेंगे कि ये आ, ये होल नंबर है? नहीं है, है ना, नहीं है ना। मतलब ये स्टेटमेंट जो यहाँ पर हमने देखा ये क्या है दोस्तों, ये टोटली गलत है, इसमें गलत बात बोली जा रही है, इसीलिए इसका ट्रुथ वैल्यू क्या हो जाएगा, तो एफ होगा। तो क्या लिखेंगे कि इट इज अ स्टेटमेंट, आपको प्रॉपरली ऐसे लिखना है, it is a statement which is false, it is a statement which is false, ये फॉल्स है, ठीक है, hence its truth value is, एक minute, its truth value is F. ठीक, समझ गए अच्छे से। इसको थोड़ा मैं किनारे कर देती हूँ और इसका ना कलर थोड़ा बदल देते हैं। लो, हमने ये कलर में इसको कर दिया, ठीक है, क्लियर हुआ। चलो नेक्स्ट वन देख लीजिएगा, इसमें बोल रहा है कि can you speak in Marathi, क्या तुम मराठी में बोल सकते हो? तो बताओ क्या ये हमारा स्टेटमेंट है? तो पहचानिए ये कौन से टाइप का सेंटेंस है। अगर आपको सेंटेंस पहचानने आ गया ना, फिर आप बहुत आसानी से स्टेटमेंट को भी आइडेंटिफाई कर सकते हो, क्योंकि हमें पता है इंटरोगेटिव सेंटेंस स्टेटमेंट नहीं होता, इंपरेटिव नहीं होता, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस कभी भी स्टेटमेंट नहीं होता, ठीक है। तो बचता क्या है, असर्टिव सेंटेंस। तो असर्टिव सेंटेंस क्या होता है, हमेशा स्टेटमेंट होता है, ठीक है ना। तो देखो दोस्तों इसमें क्या लिखा है, can you can you speak in Marathi, तो यहाँ पे तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है, मतलब क्वेश्चन पूछा जा रहा है, यानी कि ये हो जाएगा दोस्तों इंटरोगेटिव सेंटेंस, और इंटरोगेटिव सेंटेंस कभी भी स्टेटमेंट नहीं हो सकता। तो हम क्या लिखेंगे, it is an interrogative sentence, it is an interrogative sentence, hence it is not a statement, ये हमारा स्टेटमेंट नहीं होगा, ठीक है। चलो तो ये भी हमने देख लिया। अब चलते हैं आगे और बात करेंगे हमारे अगले सवाल की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने ये रहा, देखो यहाँ पर रहा आपका थर्टींथ सब क्वेश्चन है ना। तो इसमें लिखा है, हाँ देखो यहाँ पे आप कंफ्यूज हो सकते हो, पर मैं आपको पूरा क्लैरिफाई करके दूँगी, डोंट वरी, मतलब पूरा क्लैरिटी के साथ बताऊँगी, चिंता मत करो। देखो इसमें क्या लिखा है कि x square minus six x minus seven which is equal to zero, और देखो when x which is equal to seven, तो ध्यान से मेरी बातों को सुनना। यहाँ पर देखिए दोस्तों x का वैल्यू दिया गया है, अगर मान लीजिए ये x का वैल्यू नहीं दिया होता, जैसे ये हमारे पास नहीं होता, बस इतना दिया होता है कि x square minus six x minus seven which is equal to zero, अगर बस इन्होंने मतलब इतना ही लिख करके दिया होता ना, तब हम इसको क्या कहते हैं, ओपन सेंटेंस कहते हैं, ठीक है। क्योंकि देखो मतलब x का कोई स्पेसिफिक वैल्यू होगा जिसके मतलब मान लीजिए x का वैल्यू हमने क्या ले लिया सेवन, ठीक है, तो x का वैल्यू जब सेवन रहेगा ना तब जाके ये स्टेटमेंट हमारा सही होगा, ये सेंटेंस सही होगा। लेकिन x का वैल्यू अगर हम कुछ और लेंगे तो फिर ये गलत साबित हो जाएगा, यानी हम ये सही है कि गलत है वो इजीली आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे हैं, है ना। तो इसीलिए ये क्या हो जाता है दोस्तों, ओपन सेंटेंस हो जाता है। लेकिन यहाँ पर देखो एक्स का वैल्यू दिया गया है, तो याद रखिएगा जब भी एक्स का वैल्यू दिया हो ना तब हम इसको ओपन सेंटेंस नहीं कह सकते, तब हम इसको क्या कहेंगे, डिक्लेरेटिव सेंटेंस कहेंगे, और इसीलिए ये हो जाएगा दोस्तों स्टेटमेंट, ध्यान रखिएगा, ठीक है। मतलब अगर x का वैल्यू साथ में दिया है तब तो वो हो जाएगा दोस्तों स्टेटमेंट, और अगर x का वैल्यू नहीं दिया है बराबर तब आप उसको कहोगे ओपन सेंटेंस, ठीक है। समझ में आ गया, यानी कि ये हमारा क्या हो जाएगा दोस्तों, स्टेटमेंट होगा, ठीक है। अब ये स्टेटमेंट सही है कि गलत है, लेट्स चेक। तो देखो यहाँ पे x का वैल्यू कितना दिया है भाई, सेवन दिया गया है। तो चलो एक बार इसके अंदर हम पुट करके देखते हैं ये सही बोल रहा है कि गलत। तो यहाँ पे हमारा स्टेटमेंट क्या है, x square minus six x minus seven, x का वैल्यू हमें सेवन लेना है तो x की जगह पे सेवन रखना, तो यहाँ पर आ जाएगा दोस्तों सेवन का square minus six into x की जगह पे सेवन माइनस सेवन, ठीक है। देखो हमने लेफ्ट हैंड साइड लिया है तो लेफ्ट हैंड साइड जो है ना वो राइट हैंड साइड के इक्वल होना चाहिए, मतलब ये जीरो के इक्वल आना चाहिए। तो देख लेते हैं आता है कि नहीं, ठीक है। इसको अभी जीरो मत लिखो, रहने दो ऐसे, ठीक है। चलो देखते हैं, यस, तो सेवन का स्क्वायर करेंगे तो बताइए कितना आएगा, फोर्टी नाइन आएगा। सिक्स सेवन से कितना होता है दोस्तों, फोर्टी टू माइनस सेवन। तो बताइए अब आगे क्या आएगा, तो देखो ये हो गया फोर्टी नाइन और फोर्टी टू, देखो minus forty two minus seven दोनों मिलाकर के क्या हो जाएगा दोस्तों, दोस्तों माइनस फोर्टी नाइन हो जाएगा, इतना ही होगा ना। देखो फोर्टी टू, देखो दोनों के दोनों माइनस में है तो माइनस माइनस हमको पता है, जैसे माइनस में जब दो नंबर्स होते हैं तो उनको हमें जोड़ देना होता है, बाकी साइन किसका आता है, माइनस का ही आता है। तो 49 माइनस फोर्टी नाइन करोगे तो बोल, बोलना जरा कितना आएगा दोस्तों, जीरो आएगा, है ना, क्योंकि 49 में से 49 को घटाएंगे तो जीरो ही तो मिलेगा। तो जीरो आ गया which is equal to right hand side. तो यहाँ पर हमने क्या देखा कि जब हम x का वैल्यू सेवन ले रहे हैं जो हमारे क्वेश्चन में दिया गया है, तब ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही साबित हो रहा है। यानी यहाँ से आपको क्या समझ में आता है कि ये जो स्टेटमेंट यहाँ पे दिया गया ना दोस्तों, ये हो जाएगा ट्रू, यानी कि इसकी ट्रुथ वैल्यू होगी टी। समझा अच्छे से? चलो तो इसका आंसर आप कैसे लिखेंगे, देखिए इसका आंसर आप लिख दीजिएगा, इसको मैं थोड़ा सा नीचे ले लेती हूँ। यस देखो आपको बताती हूँ, आप लिखेंगे कि it is a statement, okay properly आपको लिखना है कि इट इज अ स्टेटमेंट, और इसका जो सॉल्यूशन है वो आप कर सकते हो, ठीक है। इट इज अ, वैसे नहीं भी किया तो भी चलेगा, ये जो सॉल्यूशन है ना ये आप रफ में भी कर सकते हो, बाकी ऐसे दिखाना है तो भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे it is a statement, right, which is true, which is true, hence its truth value is T, hence its truth value is, बताइए इसका ट्रुथ वैल्यू क्या हो जाएगा दोस्तों, टी हो जाएगा, ठीक है। क्लियर हुआ आप सभी लोगों को। चलो अब हम नेक्स्ट वन की बात करेंगे। यहाँ पर दिया गया हमारा अगला सवाल कि the sum of cube roots of unity is zero. लो भाई एक और आ गया हमारा कॉम्प्लेक्स नंबर का, कोई बात नहीं, हम इसको भी करेंगे और इसको ना पहले यहाँ से हटाते हैं, थोड़ा सा हमें जगह तो मिले करने का। चलो आ जाओ, यहाँ पे इसको हम ला करके यस लिख देते हैं। देखो इसमें क्या लिखा है, क्यूब रूट ऑफ यूनिटी, इसके बारे में आप सभी लोगों को मालूम है, ये ना आप लोगों ने पढ़ा होगा कॉम्प्लेक्स नंबर वाले चैप्टर में, ठीक है। जो हमारा इलेवेंथ में कॉम्प्लेक्स नंबर वाला चैप्टर था उसमें मैंने क्यूब रूट ऑफ यूनिटी इसके बारे में आप लोगों को पढ़ाया था। पूरा इसका जो क्यूब है, यूनिटी का क्यूब, ठीक है, वो मैंने निकाल करके भी बताया था। तो अगर आप लोगों ने, मतलब अगर आप भूल चुके हैं और क्यूब रूट ऑफ यूनिटी वापस से, वैसे तो मैं इसका सॉल्यूशन आपको बता दूंगी, इसका फाइनली आंसर क्या आएगा वो भी मैं बता दूंगी, लेकिन फिर से अगर आप क्यूब रूट ऑफ यूनिटी को डिटेल में समझना चाहते हैं तो देखो मैं एक काम करूंगी, वो जो क्यूब रूट ऑफ यूनिटी मैंने जिस वीडियो में बना मतलब बताया था वो वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप वहां से जाकर के क्यूब रूट ऑफ यूनिटी वाले वीडियो को देख सकते हो, ठीक है। वैसे तो मैं आपको इसका आंसर बता रही हूँ और आपको समझ में भी आ जाएगा, लेकिन फिर भी अगर कोई स्टूडेंट ऐसा है जिसको क्यूब रूट ऑफ यूनिटी वापस से देखना है तो जी हाँ आप देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है। चलो अब मैं आपको इसके बारे में बताती हूँ क्यूब रूट ऑफ यूनिटी के बारे में। देखो दोस्तों, जो हमारा यूनिटी होता है यानी कि ये वन, ठीक है, तो इसका जो क्यूब है ना दोस्तों, इसके तीन क्यूब आते हैं। एक तो हमारा वन आता है, दूसरा क्या आता है दोस्तों डब्ल्यू, इसको हम क्या कहते हैं ओमेगा कहते हैं, बराबर। और दूसरा आता है बच्चे ओमेगा स्क्वायर। और यहाँ पर आप लोगों को बताना चाहूंगी कि अगर मैं ऐसे करती हूँ one plus omega plus omega square, तो इसका आंसर क्या आता है बच्चे, हमेशा जीरो आता है, मतलब ये जीरो के इक्वल होता है, यानी one plus omega plus omega square which is equal to zero होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या बोला है कि सम ऑफ, मतलब अगर हम क्या करते हैं जो क्यूब रूट्स, मतलब यूनिटी के जो क्यूब रूट्स हैं, बराबर, अगर हम उनका सम करते हैं यानी उनको प्लस करते हैं तो फिर क्या वो जीरो के इक्वल आता है, तो जी हाँ, देखो यहाँ पे आ रहा है, देख रहे हैं ना आप सभी लोग, ठीक है। तो वही बात इसमें बोली जा रही थी, मतलब ये जो हमारा स्टेटमेंट है ना, पहली बात तो ये स्टेटमेंट होगा, ठीक है। पहली बात क्या है कि ये हमारा डिक्लेरेटिव सेंटेंस है, यानी कि ये स्टेटमेंट होगा, ठीक है। और अगर ये स्टेटमेंट है तो ये सही है कि गलत है, तो यहाँ पर ये जो बात बोली जा रही है ना दोस्तों, ये एकदम सही बात बोली जा रही है। अगर हम यूनिटी के क्यूब रूट्स को, मतलब जो रूट्स आए हैं, अगर हम उन सभी को प्लस करेंगे तो आंसर हमारा कितना आएगा, जीरो आएगा। One plus omega plus omega square कितना होता है, जीरो होता है, यानी इसका ट्रुथ वैल्यू क्या हो जाएगा, टी हो जाएगा, ठीक है। चलो तो इसका आंसर आप कैसे लिखेंगे, आइए आपको बता देती हूँ। देखो दोस्तों यहाँ पर मैं बगल में लिख देती हूँ, यस याद रखिएगा इसके तीन रूट्स हैं, कौन कौन से हैं भाई, one plus omega plus omega square, अगर आप ऐसे करोगे तो कितना आएगा, जीरो आएगा, ठीक है। अच्छा चलो अब इसका हम आंसर लिखते हैं, क्या बोलोगे, इट इज अ स्टेटमेंट। पहला, पहली बात तो आपको यही कहना है कि it is a statement, statement which is true.
Hence its truth value is T, ठीक है ना। इसका ट्रुथ वैल्यू क्या हो जाएगा दोस्तों, टी हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। अच्छे से लिख दो मैं जरा टी को, टी। तो लीजिए यहाँ पर हमने ये वाला क्वेश्चन भी कंप्लीट कर लिया, ठीक है। अब हम चलते हैं लास्ट वाले सब क्वेश्चन की तरफ। इसमें क्या लिखा है कि इट रेन्स हैवीली। अब देखो भाई ये ना प्लेस टू प्लेस वेरी करता है, है ना। अब ऐसा थोड़े ना है कि हर जगह सेम बारिश होती है, हर जगह भारी बारिश ही होती है, कहीं पे कम भी हो सकती है, कहीं पे ज़्यादा भी हो सकती है, कहीं पे मीडियम भी हो सकती है, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये जो बात बोली गई है दोस्तों, ये क्या है, ये हमें समझ में नहीं आ रहा है कि कौन से प्लेस का बात यहाँ पे किया जा रहा है। अगर यहाँ पे कोई पर्टिकुलर प्लेस का नाम लिखा रहता तो हमें समझ में आता, लेकिन यहाँ पे बस इन्होंने बोल दिया है इट, ठीक है। तो ये क्या करेगा, प्लेस टू प्लेस वेरी करेगा, किसी जगह पे ये बात सही हो जाएगी, किसी जगह पे ये बात गलत साबित हो जाएगी। तो बताओ क्या हम इसको स्टेटमेंट कहेंगे, नहीं कहेंगे भाई, क्योंकि ये हमारा ओपन सेंटेंस है। कैसा सेंटेंस है, ओपन सेंटेंस है, इसलिए स्टेटमेंट नहीं होगा। तो हम क्या लिखेंगे दोस्तों, यहाँ पे लिखेंगे कि it is an open sentence. ऐसे आप लिखिएगा कि it is an open sentence, hence it is not a statement, है ना। तो यहाँ पे हम लिखेंगे दोस्तों hence it is, it is not a statement. Open sentence कभी भी स्टेटमेंट हो ही नहीं सकता, ध्यान रखिएगा, ठीक है। यस, तो फाइनली हमने क्या किया दोस्तों, हमने क्वेश्चन नंबर वन के सारे के सारे सब क्वेश्चंस को सॉल्व कर लिया। टोटल यहाँ पे फिफ्टीन सब क्वेश्चंस दिए गए थे और एक एक मैंने आपको सॉल्व करवा के दिए हैं, तो अच्छे से आप समझना उसको, ठीक है। अब हम चलते हैं हमारे अगले सवाल पे। पहला क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया ना। अब देखते हैं सेकेंड क्वेश्चन। इसमें लिखा है कि write the following compound statements symbolically. मतलब यहाँ पर ना कुछ कंपाउंड स्टेटमेंट दिए गए हैं। कंपाउंड स्टेटमेंट आपको पता है ना क्या होता है, जैसे मान लीजिए आपके पास दो स्टेटमेंट है और उनको हम ज्वाइन कर रहे हैं with the help of connectives, ठीक है। तो वो जो स्टेटमेंट मतलब बन करके तैयार होगा, जुड़ा हुआ स्टेटमेंट, उसको हम क्या कहते हैं दोस्तों, कंपाउंड स्टेटमेंट कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ कंपाउंड स्टेटमेंट दिए गए हैं जिन्हें आपको लिखना है, कैसे रिप्रेजेंट करना है, तो सिंबॉलिकली रिप्रेजेंट करना है, यानी मैथमेटिकल फॉर्म में उनको कैसे लिखा जाएगा वो आपको बताना है, ठीक है। तो चलो फिर आपको तो पता ही है, जैसे ये जो कनेक्टिव्स हैं उनके बारे में तो आप जानते ही हैं। जैसे मान लीजिए अगर एंड रहा तो एंड का सिंबल क्या होता है, ऐसा होता है, मतलब दो स्टेटमेंट अगर जोड़े गए हैं बाय दिस एंड के द्वारा, तो फिर हम कैसे लिखेंगे, ऐसे, मतलब इसका यूज करेंगे। जैसे मान लो स्टेटमेंट पी है और क्यू है, इन दोनों को जोड़ा गया है एंड के द्वारा, तो हम इसको ऐसे लिखेंगे कि पी एंड क्यू, ठीक है, समझा। फिर उसके बाद मान लीजिए अगर कहीं पे और आपको देखने के लिए मिला तो ये वाला इसका सिंबल होता है, ध्यान रखिएगा। और मान लीजिए अगर ये इफ देन से स्टेटमेंट को जोड़ा गया है, इफ और देन का यूज करके, तो फिर आप इस वाले सिंबल का यूज करोगे, इम्प्लीकेशन का, ठीक है। नेक्स्ट जैसे मान लीजिए इफ़ एंड ओनली इफ़ है, इफ़ एंड ओनली इफ़, अगर इसका यूज करके किसी स्टेटमेंट को जोड़ा गया है, बराबर, तो हम क्या करेंगे दोस्तों, हम यहाँ पे ये डबल इम्प्लीकेशन का यूज करेंगे, बाई कंडीशनल जिसको कहा जाता है। तो ये सारे सिंबल्स आप ध्यान रखिएगा, ओके। चलो क्वेश्चन सॉल्व करूँगी ना तो और अच्छे से क्लियर समझ में आएगा, डोंट वरी। देखो इसमें लिखा है, पढ़ते हैं इसको अच्छे से ध्यान से। इसमें लिखा है कि Nagpur is in Maharashtra and Chennai is in Tamil Nadu. तो पहले तो आपको ये आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि इसमें कौन सा फर्स्ट स्टेटमेंट है और कौन सा सेकंड स्टेटमेंट है। तो देखो दोस्तों, ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये हमारा पहला स्टेटमेंट है, बराबर, और ये जो एंड है ना बीच में जो आया हुआ है ये है दोस्तों हमारा कनेक्टिव। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। फिर चेन्नई जो है it is in Tamil Nadu, मतलब चेन्नई जो है वो तमिलनाडु में है। तो ये हो जाएगा हमारा स्टेटमेंट पी और ये हो जाएगा बच्चे क्यू, ठीक है। और इन दोनों को जोड़ने के लिए हमने किसका यूज किया है, एंड का। तो यहाँ पर हम इस प्रकार से इसको और मतलब सिंबॉलिक फॉर्म में लिख देंगे, ठीक है। तो आंसर लिखने का तरीका क्या होगा, आइए जरा समझते हैं। तो अब ये, अब ना हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे अज्यूम करना पड़ेगा। हम क्या करेंगे दोस्तों, अज्यूम करेंगे कि let statement P, statement P क्या हो जाएगा, तो जो फर्स्ट स्टेटमेंट है ना वो आपका स्टेटमेंट पी हो जाएगा। क्या दिया है कि नागपुर इज इन महाराष्ट्र, यहाँ पे लिखो नागपुर इज इन महाराष्ट्र, महाराष्ट्र, ये स्टेटमेंट पी हो जाएगा, यानी कि फर्स्ट स्टेटमेंट। फिर जो हमारा सेकंड स्टेटमेंट है ना दोस्तों वो क्या होगा, तो क्या लिखा है, चेन्नई इज इन तमिलनाडु। तो यहाँ पे हम लिखते हैं चेन्नई इज इन तमिलनाडु, बराबर। चलो हमने लिख दिया। अब इसका सिंबॉलिक फॉर्म बताइए क्या होगा, तो इसका सिंबॉलिक फॉर्म हम यहाँ पे लिख देते हैं, ये symbolic form, symbolic form directly यहाँ पे आप लिख सकते हो। बोलो क्या होगा, तो P एंड Q हो जाएगा, क्योंकि इन दोनों को जोड़ने के लिए एंड का यूज किया गया है। तो हम यहाँ पे लिख देंगे दोस्तों P एंड Q, ये हो जाएगा आपका फाइनली आंसर। ये लो भैया, हमने फर्स्ट सब क्वेश्चन कंप्लीट कर लिया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट वन यहाँ पर क्या दिया गया है कि ट्रायंगल इज इक्विलैटरल और आइसोसेलियस, बराबर। तो इसमें ना दो स्टेटमेंट है, दो स्टेटमेंट कहाँ पर है दिखाना जरा। तो देखो ये ट्रायंगल इज इक्विलेटरल और यहाँ पर देखो और आया, ये क्या है बच्चे, ये हमारा कनेक्टिव है, इसका सिंबल कैसा होता है, ऐसे होता है, ठीक है। और फिर यहाँ पे लिखा है आइसोसीलियस। तो देखो यहाँ पे ट्रायंगल की ही बात की जा रही है कि ट्रायंगल इज इक्विलेटरल और आइसोसीलियस, मतलब ट्रायंगल क्या है, triangle is equilateral and triangle is iso isosceles, ठीक है। तो हमारा स्टेटमेंट पी क्या होगा, ट्रायंगल इज इक्विलेटरल, और क्यू क्या होगा, ट्रायंगल इज आइसोसीलियस, और दोनों को जोड़ने के लिए हमने और कनेक्टिव का यूज किया है, इसीलिए सिंबल ये वाला आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो देखो अब इसका सॉल्यूशन हम करते हैं दोस्तों। देखिए यहाँ पर मैंने लिख दिया है सॉल्यूशन, बराबर। अब यहाँ पे हम वापस से अज्यूम करेंगे स्टेटमेंट पी और क्यू। तो यहाँ पे लिखेंगे दोस्तों पी क्या हो जाएगा, triangle is equilateral, triangle is equilateral.
ठीक है ना। ओके, ये हो गया दोस्तों हमारा स्टेटमेंट पी। और स्टेटमेंट क्यू क्या हो जाएगा, तो स्टेटमेंट क्यू होगा हमारा triangle is isosceles, triangle is isosceles, क्योंकि यहाँ पे ट्रायंगल की ही बात की जा रही है ना, तो दोनों को हमने अलग-अलग करके लिख दिया। लो भैया हमने लिख दिया, ठीक है। अब इसका सिंबॉलिक फॉर्म क्या हो जाएगा, ये तो इजी है, ये आप बता सकते हो बहुत आसानी से, है ना। चलो यहाँ पे हम लिख देते हैं सिंबॉलिक फॉर्म। चलो बताओ सिंबॉलिक फॉर्म क्या हो जाएगा दोस्तों, पी और क्यू, ठीक है, कुछ ऐसे, बराबर। ये बात भी आपको समझ में आ गई। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये रहा दोस्तों हमारा थर्ड क्वेश्चन। इसमें क्या लिखा है कि the angle is right angle if and only if it is of measure 90 degree, ठीक है। तो पहले आप देखो इसमें कितने स्टेटमेंट आ रहे हैं, तो यहाँ पे दो स्टेटमेंट बन सकते हैं। कहाँ कहाँ पर देखो, the angle is a right angle, फिर यहाँ पर आ गया हमारा कनेक्टिव। कनेक्टिव क्या है, इफ एंड ओनली इफ, ठीक है, इफ एंड ओनली इफ। इसका जो सिंबल है वो कैसा होता है भाई, बाई कंडीशनल, डबल इम्प्लीकेशन, याद आया, if and only if, double implication, ठीक है। और फिर यहाँ पे दूसरा स्टेटमेंट क्या है कि it is of measure 90 degree. It is का मतलब क्या, एंगल की ही बात की जा रही है। तो पहला स्टेटमेंट क्या होगा कि the angle is right angle, and दूसरा स्टेटमेंट क्या होगा कि the angle is of measure 90 degree, ठीक है। ऐसे आपको लिखना पड़ेगा, या फिर ये भी लिख सकते हो कि it is of measure 90 degree, चलेगा, ओके। और दोनों को जोड़ने के लिए हम, अ, डबल इम्प्लीकेशन का यूज यहाँ पे, अ, किया गया है, तो हम उसको वैसे ही लिखेंगे। देखिए यहाँ पर लिख देते हैं सॉल्यूशन, ठीक है। फिर से हम अज्यूम करेंगे स्टेटमेंट पी और स्टेटमेंट क्यू। तो यहाँ पर मैंने लिखा है दोस्तों लेट स्टेटमेंट पी क्या हो जाएगा हमारा कि the angle is a is right angle. चलो जैसे लिखा है ना वैसे ही लिखने का, अपने मन से कुछ भी इसमें ऐड नहीं करने का। The angle is right angle, ठीक है। लो हमने ये लिख दिया, ये हो जाएगा दोस्तों हमारा स्टेटमेंट पी। और स्टेटमेंट क्यू क्या होगा, स्टेटमेंट क्यू हो जाएगा कि the angle is of measure 90 degree. चलो यहाँ पे लिख देते हैं statement Q, the angle is of measure 90 degree, ठीक है। चलो ये हो गया। अब इसका सिंबॉलिक फॉर्म बता दीजिए, तो यहाँ पर हम लिख देते हैं दोस्तों इसका सिंबॉलिक फॉर्म क्या होगा, सिंबॉलिक फॉर्म तो ये होगा पी डबल इम्प्लीकेशन, है ना, P if and only if Q, ठीक है, कुछ इस प्रकार से। समझ में आया? ओके चलो आगे चलते हैं और अब हम बात करेंगे हमारे अगले सवाल की। ये रहा आप लोगों के सामने, इसमें लिखा है कि angle is neither acute nor obtuse. Yes everyone, तो यहाँ पर अगेन हमें दो स्टेटमेंट, अ, लिखने पड़ेंगे और फिर उसके बाद चलो मैं आपको बताती हूँ, डोंट वरी, हाँ ध्यान से देखो, ये समझ में आएगा आपको।
ठीक है, पहले इसको समझो, लिखा क्या है इसमें कि angle is neither acute nor obtuse, मतलब जो आपका एंगल है ना, देखो यहाँ पे जो हमारा स्टेटमेंट पी है और क्यू है क्या होगा, तो हमारा स्टेटमेंट ये होगा कि एंगल इज अक्यूट, मतलब एंगल की बात की जा रही है ना, एक्यूट एंगल और ऑब्ट्यूस एंगल की। तो पहला स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, एंगल इज अक्यूट, दूसरा स्टेटमेंट क्या होगा, एंगल इज ऑब्ट्यूस, ठीक है, अक्यूट और ऑब्ट्यूस, बराबर। फिर देखो यहाँ पे ये नाइदर और नॉर आया है, तो ये कौन से सेंस में यूज होता है आपको पता होगा। यस एवरीवन, आप लोगों ने पढ़ा होगा ग्रामर में, किसमें यूज होता है, ये नेगेटिव के सेंस में यूज होता है। जैसे हम कह रहे हैं कि जो हमारा एंगल है ना इज नाइदर अक्यूट, मतलब वो एक्यूट एंगल भी नहीं है, नॉर ऑब्ट्यूज, वो ऑब्ट्यूज भी नहीं है। तो यहाँ पर क्या आ रहा है, यहाँ पे तो नेगेटिव आ रहा है, यानी कि इसमें हमें क्या करना पड़ेगा, निगेशन लगाना पड़ेगा। निगेशन का सिंबल कैसा होता है भाई, ऐसा होता है, आपको पता होना चाहिए, ठीक है ना। तो देखो हम इसको कैसे लिखेंगे, देखो हमारा स्टेटमेंट पी और क्यू हम यहाँ पे अज्यूम करेंगे, फिर उसके बाद वहाँ पे निगेशन लगा देंगे, ठीक है। और दोनों स्टेटमेंट को जोड़ने के लिए हम किसका यूज करेंगे, तो देखो आप ना ये नॉर को देख करके सोचोगे, जैसे मैं बोल रही हूँ कि एंगल जो है वो ना ही अक्यूट है और ना ही ऑब्ट्यूज है, तो ये और यहाँ पे लिखा है तो आप ये मत समझना कि हमारा ये वाला सिंबल आ जाएगा, ना भाई ना। मैं कैसे बोल रही हूँ सुनो, मैंने कहा कि एंगल जो है वो अक्यूट नहीं है और, और मतलब क्या, एंड मैंने बोला, एंड मैंने वो वाला और नहीं बोला, मैंने एंड वाला और बोला हिंदी में, ठीक है, हिंदी में कहते हैं ना इसको और, ठीक है, और कहते हैं ना, तो इसकी बात की जा रही है। तो जो हमारा एंगल है वो ना ही अक्यूट है और एंड ना ही ऑब्ट्यूज है, यानी कि इसमें हम कौन सा वाला सिंबल लगाएँगे दोस्तों, दोनों, दोनों को जोड़ने के लिए ये वाला सिंबल, यानी कि एंड का, ठीक है। तो इतनी सारी बातें आपको ध्यान में रखनी है। तो अब आइए हम लिखते हैं इसका फाइनली आंसर। तो यहाँ पे हम लिखेंगे दोस्तों कि लेट स्टेटमेंट पी हमारा क्या हो जाएगा बताइए, एंगल इज अक्यूट, ठीक है, एंगल इज एक्यूट, और दूसरा स्टेटमेंट हमारा क्या हो जाएगा कि एंगल इज ऑब्ट्यूज, देखो एंगल इज ऑब्ट्यूज, बराबर, ये मैंने लिख दिया। अब इसका सिंबॉलिक फॉर्म क्या हो जाएगा, चलो देखते हैं। तो इधर मैंने लिख दिया बच्चे सिंबॉलिक फॉर्म, इसका सिंबॉलिक फॉर्म है ना ये कुछ ऐसा होगा। देखो यहाँ पर है स्टेटमेंट पी और इधर मैंने लिख दिया है बच्चे क्यू, ठीक है। तो देखो ये नेगेटिव सेंस में यूज होता है नाइदर और नॉर का, यानी कि यहाँ पर हमारा निगेशन आएगा, इधर भी निगेशन आएगा, और दोनों को जोड़ने के लिए हम एंड का यूज करेंगे, ठीक है। क्यों, ये सारी चीजें मैंने आपको पहले बताई दी थी। चलो नेक्स्ट वन की बात करेंगे। Our next question is, uh, fifth one, ये फोर्थ वन था ना, यस फिफ्थ वन। इसमें क्या लिखा है कि if triangle ABC is right angle at B then measure of angle A plus measure of angle C which is equal to 90, ठीक है। तो अब यहाँ पे आपके पास दो स्टेटमेंट है। पहला स्टेटमेंट तो ये हो जाएगा कि triangle ABC is right angle, बराबर एट बी, ठीक है। फिर दूसरा ये होगा कि M, uh, measure of angle A plus measure of angle C which is equal to 90 degree, ठीक है। तो देखो इन दोनों स्टेटमेंट को जोड़ने के लिए हमने यूज किया है दोस्तों इफ और देन का, है ना। तो इफ देन का यूज किया मतलब ये वाला हमारा सिंबल आएगा, यानी कि इम्प्लीकेशन वाला, ठीक है। और पहला स्टेटमेंट क्या होगा, दूसरा स्टेटमेंट आप सभी लोग जानते हैं। और अगर मैं इसका मतलब आपको बताऊँ तो क्या बोला गया है, let us suppose that we have a triangle like this, ठीक है।
ए बी सी, रुको अच्छे से बनाते हैं, ए बी सी, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने क्या बोला कि अगर हमारा ये वाला एंगल, एंगल बी है 90 डिग्री का, तो इन दोनों का सम होगा 90 डिग्री, ये दोनों मिला करके हो जाएँगे 90 डिग्री। तो क्या ये बात सही है? अरे भैया सही बात बोली जा रही है। मान लीजिए अगर ये 90 डिग्री का है तो हमें पता है किसी भी ट्रायंगल में तीनों एंगल्स को हम सम करेंगे तो 180 डिग्री होता है। तो अगर ये 90 है तो ये दोनों को मिला करके 90 होगा, 90 ही होगा ना, तभी तो, तभी तो ये पूरा के पूरा एंगल जो है वो 180 डिग्री हो पाएगा, ठीक है, याद रखिएगा। तो ये स्टेटमेंट, अच्छा हमें ट्रू और फॉल्स नहीं बताना, बस इसको सिंबॉलिकली रिप्रेजेंट करना है। तो आइए इसका सॉल्यूशन हम लिख देते हैं। तो देखिए दोस्तों हम कैसे लिखेंगे आपको बताती हूँ। पहले हम अज्यूम करेंगे स्टेटमेंट पी और क्यू, तो यहाँ पर हम लिख देते हैं, देखो लेट स्टेटमेंट पी क्या हो जाएगा, triangle A B C is right angle at B. यहाँ पर मैंने लिख दिया triangle A B C is right angle at B, ठीक। और दूसरा स्टेटमेंट हमारा क्या होगा, यानी कि क्यू, ये हो जाएगा दोस्तों measure of angle A plus measure of angle B which is equal to, angle B नहीं है sorry, measure of angle A और angle C which is equal to 90 degree, ठीक है। ओके, अब इसको सिंबॉलिकली हमें रिप्रेजेंट करना है तो कैसे करेंगे, देखो इसका लिखेंगे सिंबॉलिक फॉर्म। सिंबॉलिक फॉर्म हमारा क्या हो जाएगा आप सभी को मालूम है। बोलो, पहले हमारा स्टेटमेंट पी आ रहा है तो मैंने यहाँ पे पी लिख दिया, उसके बाद क्यू लिख दिया। If then का यूज किया गया इन दोनों को जोड़ने के लिए, तो यहाँ पर साइन कुछ ऐसा आएगा, कुछ इस प्रकार से पी इंप्लाइज क्यू, ठीक है, हम ऐसे करके लिखेंगे, समझ रहे हो कि नहीं। चलो नेक्स्ट वन की बात करेंगे, यानी सिक्स्थ, अ, सब क्वेश्चन की। सिक्स्थ है ये, यहाँ पे फोर नाम पता नहीं फोर कैसे दे दिया, चलो गलती से यहाँ पे लिखा, लिखा गया होगा, मैं इसको ठीक कर देती हूँ। देखिए ये जो है ना दोस्तों, ये हमारा सिक्स्थ है, सिक्स्थ क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। लो भाई हम यहाँ पे अच्छे से नंबर डाल देते हैं सिक्स्थ वन, ठीक, ओके। अब यहाँ पे क्या लिखा है कि Hima Das wins gold medal if and only if, if and only if she runs fast. तो देखो यहाँ पे दो स्टेटमेंट है, एक तो ये वाला Hima Das wins gold medal, ये है स्टेटमेंट पी, और ये हो जाएगा क्यू, और इन दोनों को जोड़ने के लिए हमने किसका यूज किया है, इफ एंड ओनली इफ, यानी कि यहाँ पर आ जाएगा दोस्तों डबल इम्प्लीकेशन, ठीक है। तो हम इधर लिख देंगे सॉल्यूशन, और उसके बाद फिर से हम यहाँ पे अज्यूम करेंगे कि पी क्या होगा और क्यू क्या होगा। तो मैंने यहाँ पे लिखा कि लेट स्टेटमेंट पी क्या हो जाएगा, हिमा दास, चलो यहाँ पे लिखते हैं हिमा दास विंस गोल्ड मेडल, ठीक है ना, ये हो जाएगा दोस्तों हमारा स्टेटमेंट पी। और स्टेटमेंट क्यू क्या होगा बताइए, तो स्टेटमेंट क्यू हो जाएगा कि she runs fast.
ठीक है, चलो अब इसको सिंबॉलिकली हमें रिप्रेजेंट करना होगा, तो ये तो इजी है, आप लोग कर सकते हैं। यहाँ पे हम लिख देंगे दोस्तों इसका सिंबॉलिक फॉर्म। सिंबॉलिक फॉर्म क्या हो जाएगा, तो देखिए दोनों को जोड़ने के लिए किसका यूज किया गया, इफ एंड ओनली इफ, यानी कि यहाँ पे डबल इम्प्लीकेशन आ जाएगा, तो पी डबल इम्प्लीकेशन क्यू, ठीक है। तो ये हो गया दोस्तों आपका फाइनली आंसर। चलो देखते हैं नेक्स्ट वन, ये तो हमने देख लिया, अब बात करेंगे अगले सवाल की। ये रहा आपका सेवेंथ सब क्वेश्चन। इसमें बोला गया है कि x is not irrational number but, but is a square of an integer, ठीक है। तो अगेन हमारे पास दो स्टेटमेंट है, आप देख सकते हो यहाँ से लेकर के यहाँ तक एक स्टेटमेंट है और यहाँ से लेकर के यहाँ तक एक दूसरा स्टेटमेंट है, और दोनों को जोड़ने के लिए हमने किसका यूज किया, किया है भाई, बट का यूज किया है। तो मैंने आपको बताया था, जैसे मान लीजिए एंड आपको देखने के लिए मिले, या फिर बट देखने के लिए मिले, येट देखने के लिए मिले, या फिर और भी इससे रिलेटेड कुछ चीज़ें अगर आपको देखने के लिए मिलती हैं कुछ वर्ड्स, तो फिर वहाँ पर हम क्या करेंगे, इसी सिंबल का यूज करेंगे, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो बट के जगह पे भी हम लोग क्या करेंगे, यही वाला एंड ही आएगा, ओके। तो कैसे करोगे आज बताती हूँ। देखो अब फिर से हम अज्यूम करेंगे कि P क्या है, Q क्या है। देखो यहाँ पे हम लिख देंगे दोस्तों सॉल्यूशन, ठीक है, ओके। फिर लेट स्टेटमेंट P क्या हो जाएगा, x is not irrational number, जैसे लिखा है वैसे ही लिखने का, x is not irrational number, irrational number, ठीक है, ओके। स्टेटमेंट Q क्या हो जाएगा, चलिए बताइए। दूसरा कि, अम, यहाँ पे हो जाएगा, एक मिनट, क्या लिखा हमने कि x is not irrational number, बराबर। फिर उसके बाद यहाँ पे लिखा कि is a square of an integer, यानी यहाँ पे किसकी बात की जा रही है, यहाँ पे बोला देखो x is not irrational number but is a square of an integer, यानी यहाँ पे किसकी बात की जा रही है, तो x की ही तो बात की जा रही है। तो दूसरे स्टेटमेंट में भी आप x को ऐड कर सकते हो। हम क्या कहेंगे, देखो x is not irrational number and x is a square of an integer, ठीक है। तो ऐसे करके लिख देते हैं कि x is a, is a square of an integer, right, okay. चलो इसका सिंबॉलिक फॉर्म बता दो बच्चों क्या होगा, तो इसका सिंबॉलिक फॉर्म हो जाएगा दोस्तों, सिंबॉलिक फॉर्म ये तो बहुत इजी है, यहाँ पे लिखेंगे P and Q, but आया ना तो भी ऐसे ही लिखने का, ठीक है। चलो यहाँ तक तो बात समझ गए, लेकिन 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 एक और बात आप लोगों को बताना चाहूँगी। देखो इसको ना आप ऐसे भी कर सकते थे या फिर और आप ऐसे भी कर सकते थे। कैसे कर सकते थे बताऊं, देखो जैसे कि इसमें आप देख रहे हैं यहाँ पर क्या आ गया दोस्तों, नॉट आ गया। नॉट फॉर क्या होता है, निगेशन, है ना। तो अगर आप ऐसे करते, जैसे मान लीजिए ये तो हमने खैर सही किया है, इसमें कोई गलत बात नहीं है, एकदम सही है, परफेक्टली राइट है, लेकिन इसको आप दूसरे तरीके से भी सॉल्व कर सकते थे, बस आपको क्या करना पड़ता, वहां पे निगेशन लगाना पड़ता। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पे अज्यूम कर रहे हैं, दूसरा भी आपको करके बता देती हूँ, आपको पता होना चाहिए एटलीस्ट। देखो पी को हम अज्यूम करते हैं, जैसे ये जो नॉट है ना, नॉट को हम हटा देते हैं। मैंने बोला कि x is an irrational number, बस मैंने इतना बोल दिया, नॉट को मैंने हटा दिया। चलो देखो x is an इरेशनल नंबर मैंने ऐसे बोला, नॉट को हटा दिया है, यानी जब मैं स्टेटमेंट पी लिखूँगी ना तो वहाँ पे मुझे निगेशन लगाना पड़ेगा, क्योंकि स्टेटमेंट पी क्या है, स्टेटमेंट पी के अंदर निगेशन नहीं है, नॉट का हमने यूज ही नहीं किया है। तो जब भी हम स्टेटमेंट पी लिखेंगे बराबर, तो वहाँ पे निगेशन हम जरूर लगाएँगे, समझ रहे हो कि नहीं, क्योंकि हमें इसके बारे में जो क्वेश्चन में दिया गया वही लिखना है, उसी को सिंबॉलिक सिंबॉलिक फॉर्म में लिखना है, ठीक है। तो पी में तो निगेशन नहीं है, यानी हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे निगेशन लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो मैंने मैंने यहाँ पे क्या लिखा है, x is an irrational number, ठीक है, ओके। फिर उसके बाद क्यू तो हमारा वही रहेगा कि x is a square of an integer, आइए लिखते हैं Q, x is a square of an integer, of an integer, ठीक है। तो इसका सिंबॉलिक फॉर्म क्या हो जाएगा देख लो, देखो हमने यहाँ पे लिखा p, बराबर, तो p क्या है, x is an irrational number. हमारे क्वेश्चन में क्या दिया था, x is not irrational number, यही दिया था ना। तो क्या करेंगे हम यहाँ पर ना दोस्तों ऐसे करके निगेशन का साइन लगा देंगे, और बाकी बट आया तो एंड आएगा, और q तो वही रहेगा क्योंकि q जैसा था वैसा ही हमने लिखा है, ठीक है। तो आप ऐसे भी लिख सकते हो, ऐसे भी लिख सकते हो, चलेगा, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वाह खत्म। यहाँ पे जो हमारा क्वेश्चन नंबर टू है ये पूरा के पूरा होता है खत्म। अब उसके बाद आएगा दोस्तों हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री फोर फाइव। तो मैंने आपको जैसे बताया था स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि यहाँ पर हम लोग इस लेक्चर में बस दो ही क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले हैं, क्वेश्चन नंबर वन और टू। तो क्वेश्चन नंबर वन टू यहाँ पे होते हैं समाप्त, और जो बचे हुए क्वेश्चन हैं उनको हम सॉल्व करेंगे हमारे अगले वीडियो यानी कि लेक्चर नंबर फोर में, ठीक है। तो मैंने आपको जितने भी क्वेश्चन कराए हैं अच्छे से आप लोग प्रैक्टिस कीजिए, और अगर आपने मैथ्स की नोटबुक नहीं बनाई है तो बना मतलब बना लीजिएगा, ठीक है। नोटबुक बनाए रहते हो ना तो अच्छी बात होती है, क्योंकि कोई भी सॉल्यूशन आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप अपने जो आपके नोट्स हैं उनमें जाकर के देख सकते हो, इसीलिए नोट्स बनाना बहुत जरूरी है, आप बना लीजिएगा, ठीक है। तो और अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाना, ये देख लो हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक आप लोगों के सामने है, ठीक है। ये टेलीग्राम चैनल का लिंक है, इसमें मैं पीडीएफ जो है जैसे कोई भी एक्सरसाइज मैं करा रही हूँ उसकी पीडीएफ ना इसके अंदर रहती है, तो आप जाके वहाँ पे सर्च करोगे ना तो आपको मिल जाएगा, ठीक है। चलो बाकी आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय एवरीवन।